हेलो फ्रेंड्स वेलकम टो माई चैनल यह दिखें विलकुल अलग तरीके के डिजाइन हम आपको यह बना के दिखाएंगे यह दिखें हमने पहले इस कलर से दो कलर में भी आपफी डिजाइन बुन सकती हैं और एक चाहे तो एक कलर में भी बुन सकती हैं फिलाब हम light कलर से य इसलाइब दिजाइन देख सकें तो देखें काई सरफ यह इसे पूरा कमप्लिट कर लेंगे ल्र इंहें दिखेंगे हम पहली तहला बूंके में अग़ा है अब हमें ये पiek सैड्से पूरी उल्टी बूंनी है कि इसको इसी तरीके से बूंने लेंना है ये सलाई ये देखें तो страх यह देखे एक दो इसी तरीके से हमने चार सलाई उपर और बुन लेना है यानि कि पूरे छे सलाई हमने बुननी है तो इसको कंपलीट करके आपको दिखाते हैं यह देखिए फ्रेंस हमने यह छे सिक चे सलाईया यह बुन ली है अब देखे डिजाइन कैसे बनेगा यहां से ऐसा जिजाइन बुनना है हमें पहला फंद हम यह उतार लेंगे इसके बाद पांच फंद हमने यह देखना है यह देखिए यह दो तीन चार पांच फंदे यहां पर यह 4 फंदे छोर के हमने इसके यहां से करनnा है यह दो तीन चार पांच यहां पर हमने यह जलाय ले जाकर पीछे से घागा निकालना है यह देखे ऐसे हमने यह निकाल लिया फिर हमने एक फंदा बुल लेना है फिर यहां से हमने यह दूसरा फंदा निकालना है फिर यह एक फंदा बुल लेंगे फिर यह तीसरा फंदा निकालेंगे फिर एक फंदा भूनना है फिर यह चवॉत्ऐ फंदा हो गया यहां से पिर एक फंदा भूलेंगे लिए फांचवा फंदा हो गया फिर एक फंदा यहां बोन लेंगे यह दिखे ऐसे ही हो गया उसके बाद फिर से हमने यह पांच फंदे लेने हैं एक दो तीन चार पांच फंदा और इसके पांच वे फंदे में नीचे से यहां से गिन लेंगे एक दो तीन चार पांच यहां से यह ले लेंगे फिर से हमने वैसे ही बुनते जाना है या देखे ले खेए पने लेकर हमने एक फनदा यह बुल लिया पिर यहाँ से खाल लेंगे हेल्ट पिर एक फनदा बुनेंगे कि यह पिर एक फनदा बुनेंगे यह चार फंदा यह हो गया फिर से एक फंदा बुनेंगे यह देखेशे पांच वे में फंदा एंड में यह फंदा और बचा इसको भी हम ऐसे लेके पिर यह बुनेंगे यह देखेशे फ्लेंज ऐसा हमारा यह डिजाइन बनने लगा है आप चाहे तो एक ही color से भी बुन सकती है और दो color से भी बुन सकती है और multi color से भी बुन सकती है ये पूरी सलाई हम आपको complete करके दिखाते हैं इसी तरीके से बुनना है हर बार हमने 5-5 फंदे का लेके 5 फंदा complete करेंगे फिर से 5 फंदा count करके और इसी तरीके से बुन लेना है यह देखेए फ्रेंट्स हम यह बुनते हुए end तक आ गए है अब end में हमारा यह 3 फंदा बचा हुआ है जिसको हम ऐसे ही बुल लेंगे क्योंकि यह 5 फंदी का डिजाइन है तो इन 3 फंदों को हम यह ऐसे ही बुल लेंगे बैक साइट से देखें आप कैसे बूनना है हमें इन तीन फन्दों को बैक साइट 되면 ऐसे भूनलिया अब यह दिखी डेजाइन का 12 जो थे इन दो फन्दों को एक साथ करेंगे हम जो एक एक फंद हमारे यहां बढ़ गया था इसको दो-दो फंदभं एक साथ बून देंगे यह दिखे ऐसे करके ऐसे दो-दो फंदभं लिए बून देना के यह देखे चार फंदभं गया एक फंदभ ~! यह दीजाइन मेंरेखे पांच फंद भंघ और यह देजाइन लिए है अब यह देखिए फिर से बुनेंगे इसको यहां पर यह देखिए एक कि दो कि तीन चार और यह पाच फंदा हो गया यह देखिए सभी फंदों को हमने डबल डबल फंदे करके बुन लेने है तो यह दिजाइन हमारा कंप्लिट हो जाएगा इसको पूरा कंप्लिट करके हम आपको दिखाते है यह देखिए फ्रेंस हमारा यह दिजाइन कंप्लिट हो गया है यह देखे ऐसे करके अब इसके उपर से हमने फिर से एक सलाई पूरा सीधा बुनना है उसके बाद पांच सलाई और सीधा उल्टा बुनेंगे पूरा छे सलाई कम्प्लीट करके फिर से ही दिजाइन बनेगा यह देखे इस तरीके से फिर से बुननेंगे हम थैंक यू फ्रेंड्स आपको इस वीडियो देखने के लिए कर दो जब है यह दो पिल्यांके यह दो बुनना है यह दो दो झाल झाल शेजा है